नमस्कार, Vismi kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ कढ़ी और ये कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनेगा। बड़ी के लिए मैं सबसे पहले प्याज का पकौड़ा बनाऊँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पाँच से छः मीडियम साइज़ का प्याज कट कर ली हूँ और ये तीन से चार चम्मच बेसन है। बेसन डालने के बाद मैं इसको मिक्स कर लूँगी और इसके अंदर मैं हरी मिर्च कट कर लूँगी। एकदम बारीक कट करना है। दो से तीन लहसुन का कलियाँ कट करके मैं इसके अंदर डाल दूँगी। काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, इन सारे मसालों को डाल के मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसके अंदर मैं अजवाइन और मंगरेल डालूँगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हाथ से दबा दबा के मिक्स करना है और इसके अंदर पानी नहीं डालना है। नमक डालने के बाद प्याज अपने आप पानी छोड़ देता है। इसी के वजह से इसमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। पाँच से छः मिनट दबाते जाएँगे और अच्छे से मिलाते जाएँगे तो प्याज अपने आप एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। फिंगर की सहायता से गोल बना लेना है और उसको प्रेस करके गरम तेल में डाल देना है और उसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। जब पकौड़ा फ्राई करें तब गैस का फ्लेम मीडियम होना चाहिए। बहुत हाई रहेगा तो ऊपर ऊपर का जल जाएगा और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। तो इसके वजह से गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। यहाँ पकौड़ा एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है और अब मैं इसको पलट लूँगी और एक साइड से फिर से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करूँगी। फ्राई करने के बाद से इसको थोड़ा सा तेल निथर जाए, इसके वजह से थोड़ी देर कढ़ाई से चिपका के पलटे को तिरछा रखना है, जैसे वीडियो में बना है, और तेल निथर जाएगा, फिर हम उसको एक अलग प्लेट में रख लेंगे। ये हमारा कढ़ी का बड़ी बन के तैयार हो चुका है। कढ़ी के लिए मैं यहाँ पे तीन चम्मच बेसन का इस्तेमाल करूँगी। ये बेसन मैं बड़े वाले ग्राइंडिंग जार में डाल दूँगी और इसके अंदर मैं 400 ग्राम दही का इस्तेमाल करूँगी। दही डालने के बाद से मैं पूरा भर के एक जार, बड़े वाले जार से मैं पानी का इस्तेमाल करूँगी। जब पानी मैं डाल दूँगी, फिर इसको मैं ग्राइंड कर दूँगी।
इसको मैं साइड में रख दूँगी और अदरक, एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। वापस उसी कढ़ाई में तेल ज़्यादा था तो मैं उसको अलग एक कटोरी में निकाल लूँगी और उसके अंदर छोटे वाले चम्मच से आधा चम्मच जीरा डाल दूँगी। जीरा अच्छे से भुन जाएगा, फिर मैं उसके अंदर एक पिंच मेथी के दाने डाल दूँगी, एक पिंच धनिया के दाने। इसके अंदर मैं तीन खड़ा सूखा मिर्चा डालूँगी और दो खड़ा हरा मिर्चा डालूँगी और इन सबको अच्छे से भून लूँगी। जब ये अच्छे से भून जाएगा, फिर मैं इसके अंदर अदरक का पेस्ट डाल दूँगी। गैस का फ्लेम हाई रहेगा और अदरक का पेस्ट जब अच्छे से भून जाएगा, फिर इसके अंदर मैं कड़ी पत्ता डाल दूँगी। कड़ी पत्ता अच्छे से भुन जाएगा, फिर मैं इसके अंदर जो कड़ी का बैटर तैयार की हूँ डाल दूँगी। गैस का फ्लेम हाई रहेगा। कड़ी को प्रॉपर चलाते रहना है, एकदम से चलाते रहना है, नहीं तो नीचे पकड़ लेगा और हमारी कड़ी ख़राब बन जाएगी। इसके लिए कड़ी को एकदम चलाते रहें और जब कड़ी में बॉयल आने लगे, फिर इसके अंदर हल्दी डाल दें। हल्दी डालने के बाद से इसके अंदर नमक डालें। जब नमक अच्छे से घुल जाएगा, लगभग पूरा ये प्रोसेस करने में आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा। और जब हमारा कढ़ी एकदम अच्छे से बन जाएगा, फिर इसके अंदर बड़ी डाल दें। बड़ी डालने के बाद से तुरंत गर्मा गर्म परोसें। अगर आपको ये कढ़ी का रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.